Om Sai Ram, her her mahadev. आज का रात्रि संदेश। ज़िंदगी बहुत हसीन है, कभी हंसाती है तो कभी रुलाती है, लेकिन ज़िंदगी की इस भीड़ में जो इंसान खुद को खुश रखता है, ज़िंदगी उसी के आगे सर झुकाती है। क्योंकि ज़िंदगी का सफ़र बहुत लंबा है और हर तरफ कांटे ही कांटे हैं। लेकिन जब हमें पता है कि मार्ग कांटों से भरा है और हम जानते हैं कि हमारे पैर में कांटे चुभेंगे भी, लेकिन क्या कांटों के डर से हम चलना छोड़ देते हैं? हम चलना नहीं छोड़ते, बल्कि संभल कर चलना सीख जाते हैं। और ज़िंदगी में मुसीबतें, परेशानियां इसीलिए आती हैं कि इंसान मजबूत बन जाए और उन सब से लड़ना सीख जाए और संभल कर जीवन में आगे बढ़ जाए। उम्मीद एक ऐसी शक्ति है जो बुरे समय से लड़ने की आपको ताकत देती है। अगर आपके अंदर उम्मीद कायम है तो आपका हौसला भी बना रहता है, क्योंकि हम एक उम्मीद और एक आस पर तो ज़िंदा है। ज़िंदगी में इतने उतार चढ़ाव आते हैं, अगर हमें आस ना हो, हमें उम्मीद ना हो, तो हमारा जीवन तो एक पल में ही समाप्त हो सकता है। ये उम्मीद ही तो है जो हमें जीवन जीने की हिम्मत देती है, हर अच्छे बुरे समय से लड़ना सिखाती है। तभी तो कहा जाता है कि मुश्किलें और परेशानियां हमें कमज़ोर बनाने के लिए नहीं, बल्कि हमें मजबूत बनाने के लिए आती हैं। क्योंकि ईश्वर ऐसा चाहते हैं कि आप इतने मजबूत बने कि दुनिया की कोई ताकत आपको तोड़ ना पाए। और अक्सर लोग मजबूत लोगों को देखते हैं और सोचते हैं कि आखिर ये टूटते क्यों नहीं, बल्कि उनके जीवन के संघर्ष को नहीं देखते कि ये टूट टूट कर इतना मजबूत हो चुके हैं कि अब दुनिया की कोई ताकत इन्हें तोड़ नहीं पाएगी। सच परेशान हो सकता है, लेकिन कभी हार नहीं सकता। इसलिए परेशानियों के डर से कभी अपना रास्ता ना बदलें। हालात चाहे कैसे भी हों, लेकिन आप सच्चाई के साथ खड़े रहें। चाहे आपको अकेले ही खड़ा होना हो, लेकिन सच का साथ दें, सच्चाई के रास्ते पर चलें। क्योंकि जिनके पक्ष में लोग नहीं बोलते, उनकी गवाही खुद ईश्वर देते हैं, क्योंकि वो सब देखते हैं, सब सुनते हैं और सही समय आने पर हर प्रश्न का उत्तर भी मिलता है। तो इसलिए ईश्वर के फैसलों में कभी निराश ना हो, क्योंकि उससे ज़्यादा आपकी भलाई कोई और चाह नहीं सकता। ईश्वर ही एक ऐसे हैं जो हमारी खुद से भी ज़्यादा फिक्र है उन्हें। वो अपने किसी बच्चे को दुखी नहीं देख सकते। इसी तरह अपने बाबा के फैसलों में सहमत होना सीख जाएं तो आपके जीवन के आधे दुख कम हो जाएंगे।
और आपका मुकाबला सबसे बड़ा जो है वो खुद से है। आपको खुद को जीतना है। अगर आप खुद को कल से बेहतर पाते हो तो आप बहुत बड़ी जीत हासिल कर चुके हो। एक एक दिन में बहुत बदलाव होता चला जाएगा। एक दिन में कुछ भी नहीं बदल सकता, लेकिन एक दिन ऐसा आएगा जब सब कुछ बदल जाएगा। अगर आप अपने आस और विश्वास के साथ अपनी उम्मीद पर ज़िंदा हो कि एक दिन सब कुछ बहुत बेहतर होगा, तो वो समय बहुत जल्द आएगा। सब कुछ बहुत बेहतर होगा, लेकिन आप खुद को मजबूत रखें और अपने बाबा का नाम जपते रहें, उनका ध्यान करते रहें, तो ये बुरा वक्त कब बीत जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा। सदा खुश रहें, सदा जपते रहें। Om Sai Ram, her her mahadev. शुभ रात्रि मेरे बच्चों।